Hello future doctors, welcome back to our YouTube channel MedJee Exam और मैं हूं आपका अविनाश सर। आज हमारा nta abhyas सीरीज 8 आपके सामने है। तो करते हैं क्वेश्चन की शुरुआत। जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो फर्टिलाइजर से रिलेटेड है। तो मैं आपको यहाँ पे दो तीन चीज़ मार्क करवाना चाहता हूँ। सबसे पहले example of organic fertiliser, right, और वो भी फॉस्फोरस अपटेक से रिलेटेड। देखो ये जो राइजोबियम और एजोस्पाइरुलम है और वो वैम फंगाई, देखो मैंने ऑप्शन ये फर्स्ट क्वेश्चन में भी और मेरे सेकंड क्वेश्चन में भी ऐसा क्वेश्चन मैंने सेलेक्ट किया है कि आपके कोर कॉन्सेप्ट को क्लियर करेगा। देखो एक्चुअली नाइट्रोजन फिक्सेशन जो करता है वो भी एक फर्टिलाइजर ही हुआ, राइट, और जो ये वैम टर्म है वो भी एक फर्टिलाइजर में ही आता है। तो बेस्ट ऑप्शन हमारा क्या रहेगा? तो मैं पहले वैम से रिलेटेड आपको क्लियर कुछ चीज़ें करना चाहता हूँ। VAM is nothing, VAM is vascular arbuscular mycorrhiza. देखो जब फंगस का हायर, जब फंगस का हायर प्लांट्स के साथ एसोसिएशन होता है तो वो हमारा माइकोराइजा कहलाता है। तो वैम वो हुआ। और जो वैम होता है उसमें देखो ये इंपॉर्टेंट बात है, जो फंगल हाइफी होंगे प्रेजेंट होंगे। अभी मैंने बताया fungus hyphae, fungal hyphae present, right. और ये कहाँ प्रेजेंट हो गया वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, ये भी आप देख लो, ये भी क्वेश्चन में आएगा। Present between the cortex cell and acts as biofertilizer, ठीक है, क्योंकि देखो फॉस्फोरस अपटेक की वजह से हमारा बेस्ट ऑप्शन ये जाएगा, अदरवाइज ये दोनों भी ऑप्शन में आते हैं हमारे बायोफर्टिलाइजर है। तो खैर इसको हम नेक्स्ट दूसरे ऑप्शन में देखते हैं कि ये बेस्ट ऑप्शन में आएगा, क्योंकि हमें मोस्ट अप्रोप्रिएट को कवर करना है। तो ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर और जो फॉस्फोरस अपटेक में काम करते हैं, तो ऑलरेडी वहाँ पे एसोसिएशन होगा और वो उस अपटेक को कवर अप करेगा प्लांट को। नेक्स्ट देखो जो सम ब्लू ग्रीन एल्गी, यानी कि यहाँ पे आपको साइनोबैक्टीरिया फिक्स है, ठीक है। तो हालांकि उसने एग्जाम्पल को बाहर नहीं लिया। और एक्ट्स एज बायो फर्टिलाइजर, फिर से फर्टिलाइजर का काम करता है। देखो बायो फर्टिलाइजर की क्यों ज़रूरत होती है, एक्चुअली ये करते क्या है साइनोबैक्टीरिया, ये फिक्सर होते हैं किस चीज़ के, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन। मैं आपको बार बार बोला हूँ कि इससे पहले भी बहुत क्वेश्चन में, रैंक बूस्टर में तो काफ़ी बार, अ, ये चीज़ किया जो कि abhyas app के क्वेश्चन में आते हैं। देखो नाइट्रोजन ट्रिपल बॉन्ड से होते हैं, इसकी बॉन्ड डिसोसिएशन इंथैल्पी बहुत हाई होती है और प्लांट को नाइट्रोजन चाहिए होता है क्योंकि नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का कंटेंट यानी नाइट्रोजन प्रोटीन के कंटेंट, अमाइनो एसिड के कंटेंट में इंपॉर्टेंट है, तो उसे किसी भी फॉर्म में चाहिए। तो ये कवर जो होता है नाइट्रोजन फिक्सेशन से हो पाता है, डिफरेंट प्रोसेस, अ, है, उसमें काफ़ी सारे स्टेप्स होंगे। तो देखो जो ये कहना है कि यूज़ बायो फर्टिलाइज़र, क्यों हो रहा है यूज़, फोटोसिंथेटिक है तो बायो फर्टिलाइज़र होगा, कोई ज़रूरी नहीं है, वरना तो हर प्लांट हो जाते हैं तो ये नहीं होगा। जो सराउंडेड बाय म्यूसिलेज कह रहे हैं, देखो ये स्ट्रक्चर वाइज जैसे म्यूसिलेज लो, ले लो या इसके अलावा और कोई भी ले, जो बाहर की लाइनिंग पे जो लेयर है उससे उसके नाइट्रोजन फिक्सेशन को नहीं पता चलता है। अगर ग्रो कर रहा है कोई जगह तो वो भी पता नहीं चला। तो सीधा आंसर तो क्रिस्टल क्लियर है। बस फर्स्ट सेकंड ऑप्शन में जो फर्स्ट सेकंड क्वेश्चन में कुछ डिफरेंस है और सिमिलरिटी है जिसकी वजह से मैंने इस क्वेश्चन को सेलेक्ट करा है। देखो जो थर्ड क्वेश्चन है इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये पूछा है कि मैकेनिकल टिश्यू, देखो ये दोनों मैकेनिकल टिश्यू है, स्क्लेरेन्काइमा और कोलेनकाइमा। देखो ये क्लोरेन का मतलब कलर से हो गया, कलर का मतलब हो गया क्लोरोफिल, क्लोरोफिल का मतलब हो गया फोटोसिंथेसिस, और फोटोसिंथेसिस का मतलब मैकेनिकल सपोर्ट तो नहीं हुआ, ये ऑप्शन में नहीं आएगा। देखो पैरेन्काइमा स्टोर से रिलेटेड है तो नहीं आएगा। अब इस दोनों में कौन आएगा, सवाल ये होता है। तो देखो लिविंग सेल्स एक्चुअली क्या होता है, जो स्क्लेरेन्काइमा होता है ये मैच्योर पार्ट में होता है, मैच्योर पार्ट में होता है, लेकिन जो ग्रोइंग पार्ट होगा, ग्रोइंग जो शूट हो गया या लीव्स हो गया, इसमें ये सपोर्ट करेगा। तो इसीलिए mechanical tissue consisting of living. आप बोलोगे सर मैं लिविंग सेल्स की बात कर रहा हूँ तो मैं स्क्लेरेन्काइमा क्यों नहीं ली? देखो अगर बोथ ऑप्शन होता तो मैं वो बोथ को प्रेफर करता, लेकिन, अ, जो लिविंग सेल्स है तो सेल्स की जो स्टार्टिंग जहाँ से होती है उसको हम लेंगे, राइट। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्रोमैटोफोर, ये नीट ने पूछा है, एम्स ने पूछा है, नाम से पता चल रहा है chromato, chroma, chroma means colour, colour का मतलब वही पिगमेंट से रिलेटेड, पिगमेंट का मतलब फोटोसिंथेसिस यानी कि वही क्लोरोफिल।
तो इसके ऑप्शन में देखो फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया आ रहा है, तो ये आंसर आपका पहले ही क्लियर हो जाएगा। बाकी आपको औरों को एलिमिनेट करोगे तो आपको ऑलरेडी पता चल जाएगा कि देखो कलरेशन ऑफ द सेल, ये बात सही है, लेकिन specialised granule responsible for coloration of cells, actually ये पूरे सेल से रिलेटेड। देखो वैसे भी मल्टी सेलुलर नहीं है, इनके पास क्लोरोप्लास्ट तो है नहीं, क्लोरोप्लास्ट नहीं है तो क्लोरोप्लास्ट का काम कौन करेगा, कोई ना कोई स्ट्रक्चर तो करेगा। ये मेम्ब्रेन का मॉडिफिकेशन हो जाता तो ये ऑप्शन नहीं आया। शेप से रिलेटेड नहीं है कि वो उसको शेप क्यों प्रोवाइड करेगा, क्योंकि कलर का पर्पस शेप नहीं होता है। हाँ ये बोलो कि मेम्ब्रेन शेप देता है ये बात चलेगी, लेकिन क्रोमेटोफोर शेप देगा ये नहीं चलेगा, ठीक है। देखो जो इंक्लूजन बॉडी, ये इंक्लूजन बॉडी पे भी काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन इंक्लूजन बॉडी का स्टोर्ड उसके मटेरियल होते हैं, एक्सक्रीटरी वेस्ट होते हैं उसके अंदर, उससे क्रोमेटोफोर का कोई लेना देना नहीं होता है। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो ये क्वेश्चन, ये चीज़ टारगेट बहुत बार कर रहा है। मैंने abhyas app के इतने सारे क्वेश्चन के रिसर्च मैंने करा है, इस क्वेश्चन को बहुत बार वो घुमा घुमा के दे रहे हैं, ठीक है। पूछने का तरीका सिर्फ अलग अलग है। देखो eight nine and tenth rib are known as false rib, इसका मतलब इससे ऊपर जो है यानी कि फर्स्ट टू सेवेंथ, मैं बार बार बोलता हूँ फर्स्ट टू सेवेंथ जो है वो क्या है, ट्रू रिब। अब देखो एट से टेंथ यानी तीन हो गया, तीन पेयर दोनों साइड से आएंगे, एट्थ नाइन्थ टेंथ, ये फॉल्स रिब्स होंगे। और उसके बाद दो और होंगे एलेवेंथ ट्वेल्थ, इसे बोलते हैं फ्लोटिंग रिब्स। इससे पहले फ्लोटिंग रिब्स पे क्वेश्चन था, मैंने बताया था कि गर्ल्स लोग उसको काफ़ी कंट्री में हटाते हैं अपनी ब्यूटी को बढ़ाने के लिए। आप रैंक बूस्टर सीरीज के पीछे देखोगे आपको ये मिलेंगे मेरे, आप लेक्चर देखो अगर आपको जानना चाहते हो। और abhyas app के क्वेश्चन का काफ़ी सारा जो है रिसर्च मैंने हर क्वेश्चन हर स्लाइड पे डाला है, अलग आपको मिलेगा कहीं ना कहीं अलग। ये क्वेश्चन बहुत मूव कर रहा है, इस कॉन्सेप्ट को मूव करवाया जा रहा है। देखो होता क्या है कि क्वेश्चन में कहना है कि वो देखो क्वेश्चन ने आधे इन्फॉर्मेशन तो खुद शेयर कर दिया कि eight nine tenth ribs known as false ribs, okay, because their external portion are attached to. देखो एक्सटर्नल पोर्शन किससे अटैच्ड होता है, देखो ये है पीछे वर्टिब्रल कॉलम, ये आगे है स्टर्नम, ठीक है। तो अब देखो ये जो सेवेंथ, जो इससे पहले जो सेवेंथ रिब होगा ये पूरा ये आके इधर से आएंगे यहाँ जुड़ेंगे, यहाँ आएंगे यहाँ जुड़ेंगे, यहाँ आएंगे यहाँ, सब ऐड होगा। लेकिन सेवेंथ वाला जो ये रिब्स होगा तो ये पीछे से वर्टिब्रल कॉलम से आके ये इससे जुड़ते जाएंगे। तो देखो एट्थ नाइन्थ टेंथ, ये इसी के बारे में कह रहे हैं। तो यानी कि ये कॉस्टल कार्टिलेज जो है रिब्स के लिए कॉस्टल टर्म यूज किया जाता है, कार्टिलेज ऑफ सेवेंथ रिब्स, ये इससे जुड़ते हैं। तो यानी ये है सेवेंथ रिब आपका, और ये तीन हो गया आपका एट्थ नाइन्थ और टेंथ रिब्स। तो आप इससे जुड़े हुए हो। देखो इसमें सबसे डायरेक्टली क्वेश्चन अगर पूछे कि अटैच की बात, तो आप बोलोगे कि एट्थ नाइन्थ टेंथ जो है वो अटैच डायरेक्टली टू सेवेंथ, लेकिन ये इनडायरेक्टली अटैच टू स्टर्नम।
Indirectly attach to sternum, क्योंकि आप देख रहे हो कि ये जो स्टर्नम में ये सेवन तो फाइनली जुड़ ही रहा है ना, है ना। आप मेडिकल की तैयारी कर रहे हो अभी, आप ये जैसे मान लो ये एम्स का है, ठीक है, और ये एम्स का ड्रीम सब यहाँ एम्स का देख रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं ना आप एमबीबीएस तो कहीं ना कहीं सेट हो ही जाओगे ना, ठीक है। जो ज़्यादा स्कोरर होगा वो जाएगा, तो इनडायरेक्टली तो सबका गोल एक ही है ना, एमबीबीएस, मुन्ना भाई एमबीबीएस नहीं, वो नहीं बनना है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स। देखो सिक्स क्वेश्चन इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड है। पार्थेनोकार्पी को मैं समझा दूं, कार्प का मतलब फूड होता है, पार्थेनो का मतलब वही कि बिना फर्टिलाइजेशन का फ्रूट अगर बनता है, यानी फ्रूट विदाउट फर्टिलाइजेशन। देखो विदाउट फर्टिलाइजेशन का मतलब हो गया कि from unfertilised ovary, from unfertilised ovary, समझ रहे हो। ऑक्सीजन इसमें हेल्प करते हैं, एक इन्फॉर्मेशन है यहाँ पे। जैसे ये पार्थेनोकार्पी होता है उसी तरह होता है पार्थेनोजेनेसिस, वहाँ पे ऑर्गेनिज्म बनेगा विदाउट फर्टिलाइजेशन। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा डिकम्पोजर से रिलेटेड है। देखो डिकम्पोजर वो होगा जो स्केवेंजर होंगे, यानी कि स्केवेंजर या सेप्रोफिटिक। और वो जो सेप्रोफिटिक, देखो ये टेरिस जो है ये प्लांट सेक्शन में आ जाता है, टेरिस डायप्टेरिस, ठीक है, तो वो ऑलरेडी इसमें नहीं आएंगे। Both B and C option एक दे रखा है। और यहाँ तो देखो बैक्टीरिया में वो बैक्टीरिया, ऑल बैक्टीरिया नहीं, ऑल बैक्टीरिया आप नहीं बोल सकते हो, ठीक है, लेकिन वो बैक्टीरिया जो सेप्रोफिटिक हो, जो बैक्टीरिया सेप्रोफिटिक होंगे, तो सेप्रोफिटिक ऑलरेडी सेप्रोफिटिक यही काम करेंगे कि इससे डिकम्पोज करेंगे जो भी ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स है वो डिकम्पोज करके उसके फंडामेंटल चीज़ में जाएंगे। तो ऑलरेडी बैक्टीरिया, यानी कि एक ऑप्शन अगर लेते तो सेप्रोफाइटिक बेस्ट होगा, लेकिन हम अगर पूछे कि अगर मान लो कोई सेप्रोफिटिक बैक्टीरिया है तो है तो बैक्टीरिया ना, इसलिए both B and C option. Next question देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा ट्रिकी क्वेश्चन है, कह रहा है endocrine gland involve carbohydrate metabolism. देखो कार्बोहाइड्रेट का मेटाबॉलिज्म करवाना चाह रहे हैं और देख लो एंडोक्राइन, तो पहले जो एंडोक्राइन नहीं है उसको हम लोग हटा देते हैं। देखो यहाँ लीवर नहीं आएगा, इसको हटाओ, ठीक है। बाकी देखो पेनक्रियाज मेजोक्राइन, इसमें एंडो एक्सो दोनों होता है। और रही बात कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म से, ठीक है, तो कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म में मैं आपको आपको बता दूं यहाँ पर, अगर आपको नॉलेज नहीं है तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है, आप सिर्फ पेनक्रियाज के रिस्पेक्ट में आप समझते होगे, तो पेनक्रियाज सारे ऑप्शन में डाल दिया, आपका रास्ता ही ब्लॉक कर दिया, क्योंकि इंसुलिन ग्लूकागोन से रिलेटेड आप बात करते हो ना, तो आपको मैं इन्फॉर्मेशन ही दे देता हूँ सीधा। देखो जो पिट्यूटरी है, ठीक है। और एक लीवर है तो लीवर एंडोक्राइन में है नहीं, इसलिए नहीं होगा। ये कंट्रोल करता है कार्ब्स यानी कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म। कैसे करता है वो समझ लो आप, वो भी इनडायरेक्टली थ्रू ACTH। ये मैकेनिज्म पूरा जब मैं हार्मोन वाला चैप्टर पढ़ाऊंगा तो आपको बताऊंगा, एड्रेनोकॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन जो है, ठीक है, ये पिट्यूटरी। तो देखो पिट्यूटरी भी इन्वॉल्व हो गया, तो पिट्यूटरी ऑप्शन का, अब देखो पिट्यूटरी का यहाँ क्या स्मार्ट बना है, न्यूरो हाइपोफिसिस एडिनो, पिट्यूटरी का दोनों पार्ट डाल दिया है। तो देखो न्यूरो जो है वो हाइपोथैलेमस से कनेक्टेड है, उसमें इस हार्मोन का रोल नहीं है, इसलिए ये होते हुए पिट्यूटरी नहीं रहेगा, ठीक है। यहाँ पिट्यूटरी टर्म दिया अच्छी बात है, लेकिन लीवर देके इसको एलिमिनेट करवा दिया। अब देखो एडिनो हाइपोफिसिस जो एंटीरियर पिट्यूटरी होता है, ठीक है, और जो माउथ वाले पार्ट रतकेज पाउच से बनता है वो वाला पार्ट है। तो देखो यहाँ भी एडिनो हाइपोफिसिस है, यहाँ भी एडिनोफिसिस है, पेनक्रियाज दोनों जगह। कितना बढ़िया क्वेश्चन बना के आप, आपको फंसाया। यहाँ थाइमस एक थायराइड, तो मैं आपको थायराइड के बारे में इंफॉर्मेशन दे दूँ। देखो तो थायराइड है, ये स्टिमुलेट करता है ग्लाइकोजेनोलिसिस, ठीक है, और ये एब्जॉर्प्शन ऑफ मोनोसेक्राइड, मोनोसेक्राइड समझ रहे हो ना, glucose, fructose, galactose, mannose, monosaccharide from intestine क्या इंक्रीज करेगा, तो ऑब्वियसली आपका ये आंसर बेस्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नो डीएनए, देखो डीएनए का मतलब क्या, न्यूक्लिक एसिड, न्यूक्लिक एसिड का मतलब कहाँ, न्यूक्लियस, न्यूक्लियस कहाँ मतलब यूकैरियोट्स, प्रोकैरियोट्स में तो होगा ही नहीं, तो वैसा कोई ऑप्शन दिया नहीं है। अब सारे प्रोकैरियोट्स, सारे यूकैरियोट्स, तो अब देखो क्या है, इसके बारे में एक बहुत ही बेसिक कॉन्सेप्ट आप समझो, ठीक है। अगर तुमसे पूछे कि भाई हमारे, हमारा जो ब्लड सेल्स है, तो ब्लड सेल में जो देखो पहले स्फेरिकल शेप होता था, लेकिन स्फेरिकल में पूरा ऑक्सीजन का कंटेंट कंप्लीट नहीं हो पाता था, तो शेप चेंज कर लिया, ये बाइकॉनकेव शेप हो गया, ठीक है, सरफेस एरिया बढ़ गया, ऑक्सीजन का कंटेंट ज़्यादा हो गया। अब भी इसको घर छोटा पड़ रहा था, फिर इसने क्या किया, बोला कि भाई ऐसे आप हमारा न्यूक्लियस निकालो यहाँ से, तो न्यूक्लियस को बाहर करवा दिया। अब वो बाइकॉनकेव है लेकिन न्यूक्लियस भी नहीं है, ठीक है, बाइकॉनकेव विदाउट न्यूक्लियस।
न्यूक्लियस को निकलने का पर्पस समझ रहे हो ना, एक सेल अपना न्यूक्लियस ऑक्सीजन की वजह से निकाल सकता है, तो आप अपने लाइफ से अनवांटेड चीज़ क्यों नहीं निकाल सकते? अगर आपको एक मेडिकल कॉलेज जाना है तो अपने रूटीन से उन सारे चीज़ों को निकालो जो आपको वहाँ तक नहीं पहुँचा रहा है। देखो इस आरबीसी से सीखो। अब देखो यहाँ पे क्या जो फॉर्मेशन होता है, आपको बताऊँ तो जो फर्स्ट फॉर्मेशन होगा आरबीसी का, यानी कि जो इमीडिएट प्रिकर्सर ऑफ आरबीसी जो होगा उसे हम लोग बोलते हैं रेटिकुलोसाइट्स, ठीक है। और रेटिकुलोसाइट से ये बना, ठीक है, ध्यान से देखना, यानी स्टार्टिंग में न्यूक्लियस होगा और 24 आवर के बाद, यानी कि विद इन 24 आवर ये न्यूक्लियस गायब कर देता है, तो मैच्योर आरबीसी लोग। अगर सिर्फ आरबीसी होता तो भी आंसर बहुत ज़्यादा सही नहीं होता, ठीक है। देखो एंटीपोडल सेल जो है रिलेटेड यहाँ से रिलेटेड नहीं है, हम लोग देखते हैं जो एम्ब्रियोसैक जो एंजियोस्पर्म का है, इस पर भी मैंने वीडियो बना रखा है। एंजियोस्पर्म का जो एम्ब्रियोसैक है उससे रिलेटेड है। रूट हेयर तो नॉर्मल सेल हो गया, मैच्योर स्पर्मेटो स्पर्मेटोजोन्स होगा वो तो ऑब्वियसली न्यूक्लियस होगा, हैप्लॉइड होगा तो ऐसा नहीं होगा, तो मैच्योर आरबीसी आएगा। लास्ट क्वेश्चन, बहुत खुश हो गए, लास्ट क्वेश्चन आ गया है ना, बहुत देर से मैं आपको परेशान किया, कोई बात नहीं। देखो इस क्वेश्चन में सीधा पकड़ो पेरेंट्स से, यानी कि between of spring and parent का क्रॉस जो होता है। जैसे देखो मान लो यहाँ एक चीज़ बताओ, जैसे ये पेरेंट है, ये जान के जब आपको कोई जीनोटाइप नहीं पता तो एक पेरेंट को आप प्योर लाइन डोमिनेंट, एक, एक को प्योर लाइन रिसेसिव लो, तो इससे एक गैमिट आएंगे, इससे भी एक गैमिट आएगा, क्योंकि गैमिट का फॉर्मूला होता है two to the power N और एन होता है number of heterozygous condition, heterozygous condition. Heterozygous यहाँ पे क्या है जीरो, यहाँ पर भी एन जीरो है, यहाँ पर भी एन जीरो है, इसलिए जीरो किसी के ऊपर रखोगे तो क्या होगा वन, ये एक गैमिट, ये बन गया टी टी। अब अगर इस टी टी का क्रॉस देख लो, आप ध्यान से सुनो, अगर इस टी टी का क्रॉस रिसेसिव पेरेंट के साथ करोगे तो ये हो जाएगा टेस्ट क्रॉस, यानी दोनों पेरेंट ले लो क्योंकि दोनों पेरेंट है, ये टी टी हो गया, ये कैपिटल टी, दोनों हो गए बैक क्रॉस। तो आंसर आप, आपको डिफाइन नहीं किया ना, तो आप इसका सीधा बैक क्रॉस मारो। लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगर उसमें से अगर रिसेसिव पेरेंट के साथ करोगे तो वो टेस्ट क्रॉस होगा, ठीक है। तो ये आपके टेन क्वेश्चन के हो गए डिस्कशन, ठीक है। और कैसी चल रही है आप लोगों की पढ़ाई? सही से मन लगा के पढ़ रहे हो? और जम जम के पढ़ो, फाड़ के पढ़ो, फोड़ो मेरे सब फ्यूचर के डॉक्टर्स। कोई क्वेश्चन हो, डाउट हो, आप कमेंट बॉक्स में डालो, ठीक है। हम आपका हर सॉल्यूशन के लिए खुद से मैं आपको सॉल्यूशन दूंगा अपना टाइम निकाल के। बस आप लोग पढ़ते रहो, अपने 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 पेरेंट्स के, हर कोई के ड्रीम को आप पूरा करो, जिस टारगेट से हो लाइफ में वो कंप्लीट आप करो, ठीक है। अगर आपके लाइफ के सक्सेस में हमारा एक परसेंट का भी अगर कोई कंट्रीब्यूशन रहा अगर, तो मैं अपने आप को लाइफ में अपने आप को लकी समझूंगा, ठीक है। क्योंकि किसी की ड्रीम में साथ देना बहुत बड़ी बात होती है।
Okay, you can download the PDF also. Link has been given in the description box. If you really like my efforts, please like, share and subscribe, क्योंकि इतनी तो बनती है, हम भी मेहनत कर रहे हैं, आप हमारे लिए इतना करोगे बिल्कुल। Okay, bye bye future doctors.